चुनाव आयोग ने बीजेपी नेता कपिल मिश्रा के भारत पाकिस्तान वाले विवादे ट्वीट को डिलीट करने के लिए कहा है दिल्ली के मुख्या चुनाव अधिकारी ने चुनाव आयोग से कपिल मिश्रा के ट्वीट को हटाने के लिए मांग की थी इससे पहले चुनावायों ने कपिल मिश्रा को विवादे ट्वीट के लिए नोटीस भी थमाया था बताने की कपिल मिश्रा ने ट्वीट किया था कि आठ परवेली को दिल्ली की सड़कों पर भारत और पाकिस्तान का मुकाबला होगा इसके साथ इमिश्रा ने एक और ट्यूट कर शाहिन बाग मनागरिकता कानूं का विरोध कर रहे लोगों को पाकिस्तानी दंगाई बताया था वहीं दूसरी और कपिल ने कहा कि वो अपने किये गए ट्यूट पर कायम है